Hello everybody, welcome to Career Launcher. So this is me Praveen Chaubey, आ गए हैं आज एक नए वीडियो के साथ। और आज का जो टॉपिक है वो हम लोग बात करेंगे Kigali Amendment से। ये टॉपिक इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, तो क्लाइमेट चेंज जैसे आप फिनोमेना देख रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग हो रहा और ये सारी चीज़ों को लेकर हम लोग इस पर बात करेंगे। तो Kigali Amendment है, ठीक है, एग्रीमेंट नहीं है, अमेंडमेंट है। इसका मतलब है कि इसके पहले कोई एग्रीमेंट साइन हुआ था, कोई प्रोटोकॉल साइन हुआ था जिसको अमेंडमेंट करके उसमें कुछ नए फीचर्स को लाया गया था। उसी टॉपिक पे हम लोग आज बात करेंगे, ठीक है। तो Kigali Amendment का जो आप देख सकते हैं लोगो है, Kigali in action. What is the meaning? जो किगाली में जिन बातों को रखा गया था उनको अब इंप्लीमेंट करना, उनको अब लगाना है। जो जो कंट्रीज अमेंडमेंट में और जिस प्रोटोकॉल इसके पहले जो साइन हुआ था उसमें जो पार्टिसिपेट किए थे उन सारे कंट्रीज को अब इसे इंप्लीमेंट करना है अपने कंट्री में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, जो हम लोग जानेंगे अपने इन्वायरमेंट के बारे में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। सबसे पहले बात करते हैं कि न्यूज़ में क्यों आया। देखिए, कोई भी चीज़ न्यूज़ में आता है तो उसका पीछे एक कारण होता है। और एग्ज़ाम में जैसे करंट अफेयर का यही तो होता है, एग्ज़ाम में आपसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं जो कि करंट अफेयर में आते हैं। हालांकि ये एग्रीमेंट और अमेंडमेंट कोई रिसेंटली 2022 में साइन नहीं हुआ है, ये साइन बहुत पहले हो चुका था, लेकिन ये न्यूज़ में आया। तो ऐसा टॉपिक को हम लोग कहते हैं एवरग्रीन टॉपिक, मतलब एक बहाना चाहिए करंट अफेयर में आया, ठीक है। और ये टॉपिक आपके लिए हमेशा रेलेवेंट रहेगा, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये टॉपिक आपके लिए हमेशा रेलेवेंट रहेगा। अभी न्यूज में क्यों आया है? तो अभी रिसेंटली आया है कि the US law maker senate, जैसे हमारा पार्लियामेंट होता है, लेजिस्लेचर बॉडी होता है, यूएस का अपना लेजिस्लेचर बॉडी है senate, recently rectify recently voted to ratify the Kigali Amendment. इसका मतलब है कि जो यूएस का जो सीनेट है, वहाँ के जो लेजिस्लेचर है, वहाँ के जो मेंबर हैं, उन लोगों ने मिलकर ये बात को रखा है कि इसको रेटिफाई करना है, इसको इंप्लीमेंट करना है। Making this the first time in 30 years for the US to adopt an international climate treaty. देखिए, यूएस हमेशा क्लाइमेट चेंज की जो भी ट्रीटी होती है ना, उससे अपने आप को दूरी बनाए रखता है। उनका कहना है कि देखिए, जो क्लाइमेट चेंज है वो उसके पीछे रीजन क्या हो रहा है, जो भी इन्वायरमेंटल चेंज देख रहे हैं उसके पीछे रीजन है डेवलप्ड कंट्री का। डेवलप्ड कंट्री का जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ, उसके बाद से जो फॉसिल फ्यूल्स का यूज होना शुरू हुआ, और जैसे जैसे यूज होना शुरू हुआ, emission of carbon dioxide, many green house gas निकलने शुरू हो गए, और वो एटमॉस्फेयर में जाकर एक ग्रीन हाउस इफेक्ट, एक ग्रीन हाउस गैस जैसे एक्ट करते हैं, और जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारा ग्लोबल वार्मिंग और कह सकते हैं एवरेज अर्थ टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज करता है। तो यूएस का हमेशा ये कहना है कि जैसे कि यूएस डेवलप्ड कंट्री है और India चाइना डेवलपिंग कंट्री है, लेकिन इंडिया चाइना भी आज के टाइम में इक्वली प्रोड्यूस कर रहा फॉसिल फ्यूल, फॉसिल फ्यूल को यूज कर इक्वली प्रोड्यूस कर रहा कार्बन डाइऑक्साइड। तो यूएस का कहना है कि हम इन कंट्री को हेल्प नहीं करेंगे, फाइनेंशियली हेल्प नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि ये कंट्री कैपेबल है अपना डिसीजन खुद लेने के लिए, अपना एक्शन खुद लेने के लिए। इनको डेवलप कंट्री की कोई सहायता की जरूरत है नहीं, क्योंकि यूएस कहता है कि ये भी इक्वली कर रहे हैं, इक्वली इमिशन कर रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड अदर गैसेस का, तो इनको भी मतलब इक्वल स्टैंड लेना चाहिए as compare to developed country. तो ये थर्टी ईयर्स में पहली बार हुआ है कि जब यूएस ने किसी क्लाइमेट ट्रीटी को अमेंडमेंट को एक्सेप्ट किया है, ठीक है। अब जो किगाली जो हम बार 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 सुन रही है, देखिए यूएस का जो सीनेट है उसका जैसे हमारा पार्लियामेंट होता है वहाँ का सीनेट है, और जो किगाली है वो मैप से भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि किधर है, किस कंट्री में प्रेजेंट है। तो ये एक अफ्रीकन कंट्री है जिसका नाम है रवांडा, अफ्रीकन कंट्री रवांडा, और वहां पर है ये किगाली, ठीक है। मैप से भी समझेंगे इसको, जैसे इसके आगे पीछे कौन से कंट्री, उगांडा है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है, लेक कीवू है, ठीक है, ये किसे किसे बॉर्डर बनाता है, लेक कीवू है, फिर तंजानिया है, यहाँ पर लेक रेवेरू है, ठीक है, तंजानिया नीचे है, अब बुरुंडी नीचे है। तो ये सारे कंट्री इसके आसपास हैं। रवांडा कंट्री में एक जगह है किगाली, जहां पर इस अमेंडमेंट, इस प्रोटोकॉल को साइन किया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है कि what is Kigali amendment. Kigali amendment है क्या? जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि Kigali Amendment मतलब हुआ कि किस, इसके पहले कोई प्रोटोकॉल साइन हुआ था जिसका फिर किगाली जो जगह दिखाया मैंने रवांडा में, वहां पर इसको अमेंडमेंट किया गया। अमेंडमेंट कहने का मतलब है कोई चेंजेस लाए गए, कोई नए फीचर्स लाए गए कि जो पहले जो बातें रखी गई थी उनको तो रखा ही है, साथ साथ में किसी और चीज को भी बारे में बात किया गया। तो Kigali Amendment क्या होता है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि aiming to protecting the climate, okay, climate को प्रोटेक्ट करना, and the ozone layer. Ozone layer जो होता है हमारे जो एटमॉस्फेरिक जो लेयर होते हैं, जैसे कि थोड़ा सा मैं एग्जांपल में आपको बताऊं, यहाँ पर आप समझिए थोड़ा सा डायग्राम से, ठीक है। अगर ये अर्थ सरफेस है, ठीक है, अर्थ सरफेस के ऊपर जो लोअर लेयर होता है उसको हम लोग कहते हैं ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। इसको ज़्यादा विस्तार में नहीं समझेंगे, बस समझेंगे कि ओजोन लेयर होता क्या। इसके ऊपर होता है आपका स्ट्रेटोस्फेयर, ठीक है, स्ट्रेटोस्फेयर होता है। तो स्ट्रेटोस्फेयर में ही एक होता है ओजोन लेयर। हाइट के बारे में बात करेंगे तो ये 15 किलोमीटर से लेकर 50 किलोमीटर तक इसका हाइट होता है स्ट्रेटोस्फेयर में, और इसी रेंज में भी आपका एक ओजोन लेयर होता है, ठीक है, ओजोन लेयर होता है। अब ये ओजोन लेयर कहाँ पाया जाता है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, तो ये पाया जाता है स्ट्रेटोस्फेयर में। वो ऑप्शन दे देगा ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, इसके ऊपर होता है मेसोस्फीयर, इसके ऊपर होता है थर्मोस्फेयर, थर्मोस के ऊपर होता है एक्सोस्फेयर। तो किन लेयर में पाया जाता है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, स्ट्रेटोस्फेयर में पाया जाता है। अब ये ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ओजोन लेयर हमारे लिए एक लाइफ सपोर्टिंग है। क्यों लाइफ सपोर्टिंग? क्योंकि ओजोन लेयर जो है वो हमें अल्ट्रा वायलेट रेज से बचाता है। ये जो ओजोन लेयर है आप देख सकते हैं इस इमेज में, बहुत अच्छे से इस, इस, इस इमेज में बताया गया है। जैसे कि आप यहाँ देखो, आ, ये जो सन है, सन से जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आ रहे हैं अर्थ पे, ठीक है, तो ये जो ओजोन लेयर है, ये ओजोन लेयर आपको ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। कोई जैसे कि ultraviolet C is more harmful, okay, more harmful है, तो वो लेयर को, उस रेडिएशन को अर्थ पे आने नहीं देता है, उसको वो एब्जॉर्ब करता है because of the presence of ozone gas. या कौन सा गैस प्रेजेंट है, ओजोन गैस प्रेजेंट है। तो ozone is life supporting gas. अब इस लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए एक, अ, प्रोटोकॉल साइन हुआ था जिसका नाम है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। उसके बारे में बात करेंगे हम लोग। ये जो लेयर है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि ये रेडिएशन जब हमारे अर्थ पे आ जाता है तो जिससे बहुत सारे डिफरेंट टाइप के डिजीजेस होते हैं, स्किन कैंसर होने का डर है, eye disease, cataract eye disease होता है, वो सारे चीज हो सकते हैं। तो इसी लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए ये अमेंडमेंट को साइन किया गया था इन अक्टूबर 2016। तो अक्टूबर 2016 में इसको ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए during the 28 meeting of the party to Montreal protocol. Remember यहां पर जो मैंने बताया कि अमेंडमेंट है जिसके पहले कोई प्रोटोकॉल साइन हो चुका था और वो साइन प्रोटोकॉल क्या था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। याद रहे एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है दो टाइप के जो, जो प्रोटोकॉल, एक होता है क्योटो प्रोटोकॉल होता है, एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल होता है। क्योटो प्रोटोकॉल इज डिफरेंट, वो हो गया कार्बन डाइऑक्साइड के लिए है, ठीक है, और जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हो गया ये ऐसी चीजों के लिए है जो ozone depleting substances, on substance that deplete the ozone layer in Kigali Rwanda, more than 170 country agree to amend the protocol, ठीक है। अब जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है ये किसके लिए है, ozone depleting substance. Ozone depleting substance means क्या है, आप देख सकते हैं जैसे कि ये ओजोन लेयर है, ठीक है, ये ओजोन लेयर यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर जो, अ, मतलब ये कहीं ना कहीं मतलब एक ओजोन होल होता है, इसको हम लोग कहते हैं ओजोन होल, ठीक है। ओजोन होल मतलब कि जो ओजोन लेयर उसमें गैप हो जाता है जिससे रेडिएशन क्या है डायरेक्टली अर्थ सरफेस पे पहुंचता है। अब ये देखिए कुछ सालों के बाद ये जो इतना बड़ा रेडिएशन, इतना बड़ा जो देख रहे हैं होल हो गया है, ये ओजोन लेयर पे हो गया, इसको कहते हैं ओजोन होल। और ये अंटार्कटिका आर्कटिक रीजन्स में ज्यादा, अ, विजिबल होता है, उसके पीछे रीजन है क्योंकि कोल्ड, अ, क्लाइमेट होता है, ओके। और इसकी वजह से क्या होता है कि रेडिएशन जितना है जो यूवीसी को जो प्रोटेक्ट कर रहा था ओजोन लेयर, वो क्या हो रहा है कि अब डायरेक्टली अर्थ पे आ रहा है, जिससे कि बहुत सारे, अ, बीमारियां हो रही हैं, जो बायोटिक कम्युनिटी है उनके लिए हार्मफुल है, और जो, अ, ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर वो भी इंक्रीज करता है। तो इसी लेयर को प्रोटेक्ट करना है, इसको वापस इस तरह से लाना है, लाना जहां पर ओजोन लेयर पूरे तरह से प्रोटेक्ट करे, उस लेयर को प्रोटेक्ट करे। Now the Kigali Amendment aims for the phase down of hydrofluorocarbon. Very important point यहाँ पर हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को फेज आउट करना। ये हाइड्रोफ्लोरोकार्बन क्या होता है, by cutting their produce production and consumption. इसका प्रोडक्शन को भी रोकना है और कंजप्शन है जहां पर इसका यूज होता है उस जगह पे भी इसको रोकना है। The goal to achieve over 80% reduction in HFC consumption by 2047, मतलब आते आते 2047 आते आते Kigali Amendment में बात की गया है। जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है ये इसको क्या करना है, इसका कंजप्शन एंड प्रोडक्शन, याद रहे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ओनली कंजप्शन और ओनली प्रोडक्शन, आपको याद रहे कंजप्शन एंड प्रोडक्शन दोनों को रोका जा सकता है, रोकने की बात कही गई है। और 80% रिडक्शन होना चाहिए 2047 तक। ये जो ईयर है ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होता है। छोटे-छोटे चीजों पे ध्यान रखना है क्योंकि आपसे कहीं भी मिस्टेक हो सकते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने में, ठीक है। तो ये हम लोग ने समझ गया कि Kigali Amendment होता क्या। Kigali Amendment हो गया, इसमें हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जो गैस है उसको कटिंग करना है प्रोडक्शन और उसका यूज कंजप्शन को बाई 2047 तक कितना 80%, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देखते हैं कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट बात है। अब जैसे कि हम लोगों ने बात किया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या है, जैसे कि ये protocol was signed in 1987, याद रहे year, and entered into force in January 1989, 1989 में फोर्स में आया। The protocol give provision to reduce the production and consumption of ODS. ODS means ozone depleting substance like the chlorofluorocarbon that were earlier used in air condition. अब ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन कहाँ यूज होता है? एयर कंडीशन में यूज होता है, रेफ्रिजरेटर में हो जाता है, फायर एक्सटिंग्विशर में यूज होता है। और ये सीएफसी क्या होता है ना कि ये सबसे बड़ा एक रीजन है ओजोन होल होने का। सीएफसी क्या होता है ना कि जैसे ओजोन गैस है ना वो नेचुरली फॉर्म्ड होता है स्ट्रेटोस्फीयर में, और जैसे कि सीएफसी क्या होता है कि under the influence of ultraviolet radiation क्या होता है कि इसका जो क्लोरीन है, ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, तो इसका जो क्लोरीन है वो क्या होता है सीएफसी से टूट जाता है और ये क्लोरीन फिर ओजोन गैस से रिएक्ट करके क्लोरीन ऑक्साइड प्लस ऑक्सीजन बनाता है। तो ये जो O3, आप देखिए यहां पर O3 से जो O2 plus O हुआ, इसी को कहते हैं ओजोन डिप्लीशन। ये ओजोन टूट गया, यहां पर ओजोन टूट गया, ओजोन डिप्लीशन हुआ, और इसके पीछे रीजन क्या है, ये क्लोरीन जो कि सीएफसी में है। अब ये क्लोरीन क्या होगा, फिर से किसी मोनोटोमिक ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा और ये क्लोरीन फिर से क्या होगा, अलग हो जाएगा। अब ये क्लोरीन फिर से एक नए ओजोन मॉलिक्यूल को तोड़ेगा। तो ये क्या है, एक कैटलिस्ट करता है, एक मतलब इसका चेन रिएक्शन कंटिन्यूअस चलता रहा है। मतलब एक क्लोरीन मतलब उसके लिए बहुत सारे जो थाउजेंड्स ऑफ ओजोन मॉलिक्यूल को नष्ट करने का काम करता है, इसलिए ये बहुत ही हार्मफुल है। और इस, इसी के लिए 1987, 1989 में जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन हुआ उसमें बताया गया कि इस क्लोरोफ्लोरोकार्बन को कैसे हम लोग कम करें, क्योंकि एक क्लोरीन मिलकर थाउजेंड्स ओजोन मॉलिक्यूल्स को तोड़ देता है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम लोग को पता चला कि जो क्लोरीन है इसका, the Montreal protocol led to the replacement of CFC with hydrofluorocarbon. Okay, अब देखिए 1987 में जब ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन हो रहा था उस समय बोला गया कि जो सीएफसी है ये बहुत ही हार्मफुल है, किसके लिए है, ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रहा है। तो उसके जगह पे हम लोग यूज करेंगे हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। 1989 की बात बता रहे हैं, ठीक है। 1989 में जब हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का यूज होना शुरू हुआ in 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 place of CFC, कुछ सालों के बाद, 10 साल 15 साल के बाद ये पता चला, जैसे कि 2016 तक ये बात पता चला कि जो हम रिप्लेस किए थे हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, ये तो ज़्यादा हार्मफुल है, सीएफसी से ज़्यादा हार्मफुल है। इसका जो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है लाइक कार्बन डाइऑक्साइड, उससे भी बहुत ही ज़्यादा है, तो ये और भी हार्मफुल है। मतलब सीएफसी तो ये मतलब ओजोन लेयर को डिप्लीट नहीं करता, it is a green house gas, लेकिन इसका जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है वो बहुत ही ज़्यादा है as compare to other green house gas like carbon dioxide, methane, okay, other water vapour is all green house gas, उससे भी ज़्यादा ये हाइड्रोफ्लोरोकार्बन डेंजरस है, ठीक है। Which do not destroy the ozone layer but they were later found to be extremely potent in causing global warming. ये मतलब ग्लोबल वार्मिंग में ज्यादा से ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है। So the HFC solved one problem but were contributing in a major way to the another. एक प्रॉब्लम तो हमने सॉल्व कर दिया कि ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट कर दिया हम लोगों ने, सीएफसी को रिप्लेस करके एचएफसी से ला दिया, लेकिन हाइड्रोफ्लोरोकार्बन ने एक नया प्रॉब्लम खड़ा कर दिया जिससे हो रहा है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग इतना होने लगा कि गवर्नमेंट सारे कंट्रीज मिलकर ये डिसाइड किए कि इस एचएफसी को जितना जल्दी हो सके हम लोग इसका यूज करना बंद करें, ठीक है। ये हो गया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में ये बातें रखी गई, ठीक है। India एंड किगाली, अब India के बारे में बात करते हैं कि क्या India इसका मेंबर है और India ने इस एग्रीमेंट को कब साइन किया, ये भी exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। So India became a party to the Montreal Protocol on substance that deplete the ozone layer in June 1992। 1989 में केम इनटू फोर्स में आया था और 1992 में India इसका मेंबर बन गया था, India ज्वाइन कर लिया था। तो देखिए India शुरू से क्लाइमेट चेंज के प्रति बहुत ही पॉजिटिव एटीट्यूड रखा है, बहुत ही पॉजिटिव एक्शन लिया है, ठीक है। सेकेंड है, India has given its approval for ratification of the Kigali Amendment और the Montreal Protocol on substance that deplete the ozone layer for phase down hydrofluorocarbon in August 2016. Okay, ratification के लिए अप्रूवल दे दिया था अगस्त 2016 में ही, ये देख सकते हैं यहाँ पर अगस्त टू 2020 में, लेकिन लास्ट ईयर में India will complete it phase down the hydrofluorocarbon in four step. Four step में India इसको रिड्यूस करेगा। जैसे पहला है फ्रॉम थर्टी, 2032 से India स्टार्ट करेगा with cumulative reduction of ten percent, ten percent by twenty thirty two, uh, 2032 आते हैं टेन परसेंट रिडक्शन करेगा, फिर ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी थर्टी सेवन, पाँच साल का गैप के बाद फिर ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि हमें उसको अडॉप्ट भी तो करना है, उस जगह पर रिप्लेस भी करना है अदर गैसेस को, फिर thirty percent twenty forty two and eighty five percent in twenty forty seven, मतलब चार फेज में India इसको रिड्यूस करेगा, ठीक है। तो exam पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। तो ये न्यूज आर्टिकल आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है exam पॉइंट ऑफ व्यू से। I hope this will help you to solve many question in your exam. Okay, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए करंट अफेयर के साथ। Okay, thank you, good bye.